Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपनी Economics यानी कि micro economics में चैप्टर को कवर करेंगे, price determination and simple application. और इसमें जो आज हम टॉपिक करने वाले हैं इन अ इजी वे, कैसे, कौन से टॉपिक है, price ceiling and price floor, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते ही आते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चन या फिर डेफिनेशन पूछ लेंगे, एग्जाम्पल पूछ लेंगे। So price ceiling and price floor बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान भी है, जिसे आप बहुत आसानी से समझ सकते हो। सो गाइस सबसे पहले मैंने आपको एक चीज़ पढ़ाई थी जो लास्ट वीडियो में पढ़ाई थी, that is market equilibrium. Market equilibrium किसे कहते हैं? तो हम लोगों ने एक कर्व पढ़ा था, हमने पढ़ा था जब हमारी डिमांड सप्लाई के बराबर हो जाए, उसको जहाँ पे कट करती है उसे हम मार्केट इक्विलिब्रियम कहते हैं। यानी कि अगर ये पॉइंट ई है तो इसे हम क्या कहेंगे, मार्केट इक्विलिब्रियम। इस पॉइंट पर हमारी डिमांड जो होती है वो सप्लाई के बराबर हो जाती है, ठीक है। और किस प्राइस पर, लेट सपोज करो आपका दस रुपये प्राइस है, दस रुपये पर लोग हज़ार क्वांटिटी खरीदने को तैयार है और सप्लाई भी हज़ार क्वांटिटी की हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा प्राइस आता है, यहाँ पे हमारा क्वांटिटी सप्लाइड एंड डिमांड आती है। ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई एक्सिस और ये जीरो, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें पता है। अब इसे हम मार्केट इक्विलिब्रियम कहते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि मार्केट इक्विलिब्रियम किसे कहते हैं तो आप क्या कहोगे, is the situation when market demand is equals to market supply. जब हमारी डिमांड हमारी सप्लाई के बराबर हो जाती है, जितने यानी कि हमारे कंज्यूमर जितने चीज़ें मांग रहे हैं सप्लायर भी उतनी सप्लाई कर रहे हैं एट अ सेम प्राइस, तो उसे हम मार्केट इक्विलिब्रियम कहते हैं। बट यहाँ पर अब गवर्नमेंट आती है बीच में, गवर्नमेंट कहती है कि नहीं नहीं, दस रुपये नहीं चार्ज करोगे आप इस चीज़ के, आप चार्ज करोगे सिर्फ छः रुपये। तो यानी कि गवर्नमेंट उस चीज़ का प्राइस जो डिसाइड करती है वो करती है छः रुपये। कि अगर आप कोई चीज़ थी, जैसे सपोज करो पैरासीटामोल का पत्ता था, कोई असेंशियल आइटम हो सकता है, ठीक है, कोई भी असेंशियल आइटम किसे कहते हैं गाइस, जो हमारे ज़िंदगी के लिए, ज़िंदगी जीने के लिए बहुत आवश्यक है, जैसे हमारा राशन, मतलब दाल चावल चीनी, तेल मसाले, ये हमें चाहिए ही चाहिए, राइट, एसेंशियल आइटम में आता है। तो अगर गवर्नमेंट बीच में आके कहती है कि भाई बहुत ज़्यादा प्राइस डिसाइड हो रखा है, इतना नहीं, कम प्राइस पर डिसाइड करना है, तो गवर्नमेंट ने डिसाइड करा छः रुपये पर बेचा जाएगा और छः रुपये पर ही खरीदा जाएगा। बट अगर जब हम छः रुपये पर देखते हैं तो सप्लायर जो है छः रुपये पर उतनी क्वांटिटी सप्लाई करने को रेडी नहीं है। वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ पाँच सौ क्वांटिटी बेचेंगे।
लेकिन डिमांड जो है, क्योंकि चीज़ सस्ती हो गई, अब बहुत लोग खरीद पा रहे हैं, क्योंकि दस रुपये पर हो सकता है कि काफ़ी सारे लोग नहीं खरीद पा रहे थे, अब छः रुपये होने पर बहुत सारे लोग खरीद पा रहे हैं, तो डिमांड जो है वो उस समय पर लेट करो पंद्रह सौ यूनिट हो गई, हज़ार से कितनी बढ़ गई, पंद्रह सौ। लेकिन डिमांड और सप्लाई के बीच में एक बहुत बड़ा अंतर आ गया, एक गैप आ गया, जो कि पंद्रह सौ की डिमांड करी जा रही है लेकिन सप्लाई सिर्फ पाँच सौ है। तो आप एज्यूम करो लोग मांग रहे हैं पंद्रह सौ यूनिट, सप्लायर दे रहा है सिर्फ पाँच सौ यूनिट, तो हज़ार यूनिट की क्या हो जाएगी गाइस, हज़ार यूनिट जो ये है डिफरेंस, ये हो जाएगा हमें शॉर्टेज, यानी कि सप्लाई आ नहीं रही मार्केट में और डिमांड ज़्यादा है। ऐसे केस में महंगाई आएगी ना। अब गवर्नमेंट क्या करती है, देखो सबसे पहले इसको हम price ceiling कहते हैं। ये जो गवर्नमेंट ने आके करा एसेंशियल आइटम के लिए प्राइस फिक्स कर दिया, कहाँ, इक्विलिब्रियम प्राइस से नीचे, ठीक है। जैसे कि पैरासीटामोल का पत्ता है, आज भी देख लो दस रुपये का मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि सब लोग खरीद सके, ऐसा ना हो कि गरीब से गरीब बंदा उसे खरीद ना पाए, ठीक है। ऐसे ही वे में बहुत सारी चीज़ें हैं गाइस जो गवर्नमेंट सस्ता करती है, इक्विलिब्रियम प्राइस से नीचे रखती है ताकि सबकी ज़रूरत पूरी हो। So price ceiling refers to fixing the maximum price. ये क्या है, मैक्सिमम प्राइस है, आप छः से सात चार्ज नहीं कर सकते supplier. So refers to the fixing of maximum price of a commodity at a lower than the equilibrium price. Equilibrium price हमारा ई था, हमने उससे नीचे प्राइस पर शिफ्ट किया, ठीक है। सो जो हमारी यहाँ पे अगर ए और बी है, ए और बी हमारी शॉर्टेज कहलाएगी, ठीक है। अब ये जो कमी आ रही है इसे कैसे पूरा किया जाएगा? सो गवर्नमेंट इसके लिए लेके आएगी <coughs> राशन सिस्टम, ठीक है। क्या लेके आएगी? राशन सिस्टम। आपने बहुत सारी राशन की दुकानें भी देखी होंगी जहां पर जैसे हमारे एसेंशियल आइटम में मैंने आपको बताया कि खाने पीने के पदार्थ भी आ जाते हैं, खाने पीने की कमोडिटी आ जाती है, दाल चावल चीनी। तो राशन सिस्टम में क्या होता है, सस्ते में जो ये वाली डिमांड है हज़ार यूनिट की लोगों की पूरी करी जा सके, यानी कि बहुत सारे लोग हैं जो महंगा चावल नहीं खरीद सकते, महंगी चीनी नहीं खरीद सकते, तो राशन सिस्टम में उनको वो सारी चीज़ें उपलब्ध कराई जाती है। समझ आया? अब ऐसे केस में जो कॉन्सिक्वेंसी निकल के आते हैं, कॉन्सिक्वेंसीज क्या होते हैं कि अगर शॉर्टेज होती है, महंगाई आती है, महंगाई के साथ साथ एक सबसे बड़ी दिक्कत आती है, that is black marketing. Black marketing आज की डेट में आप सबको पता है कि क्या होगा, सप्लायर जो कि पाँच सौ यूनिट दे रहा है लेकिन लोग कह रहे हैं पंद्रह सौ यूनिट की डिमांड है, ऐसे केस में क्या होगा, ब्लैक मार्केटिंग होगी, चीज़ें महंगे में बिकेंगी, ठीक है। बंदा बोलेगा, लोग कहेंगे कि महंगे में भी लोग ब्लैक मार्केट में खरीदने लग जाते हैं। अभी देखा था आपने कोविड के केस में ऑक्सीजन की जब कमी हुई थी, कितनी ऑक्सीजन की ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी, एक एक सिलेंडर पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस हज़ार का, अस्सी हज़ार का, एक लाख का बिक रहा था ऑक्सीजन का। So that is called black marketing, जहां पर आपको, आप छुप के काम करते हो और आप हायर प्राइजेस पर चीज़ों को बेचते हो एज अ सप्लायर, और लोग खरीदते हैं क्योंकि लोगों की वो नीड है।
तो अगर उधर आकर गवर्नमेंट सप्लाई कर दे सस्ते में तो ब्लैक मार्केटिंग को ख़त्म किया जा सकता है। सो ब्लैक मार्केटिंग जब भी होती है तो गवर्नमेंट उसको ख़त्म करने के लिए राशनिंग सिस्टम लेके आते हैं। क्या लेके आते हैं? राशनिंग सिस्टम, ठीक है। राशन का जैसे इस समय पर दुकानें वगैरह खोल रखी हैं, that is the rationing system, जिसमें गवर्नमेंट आके इंटरवेंशन करता है और ब्लैक मार्केटिंग को ख़त्म करने का प्रयास किया जाता है। सो, उसे price ceiling के अंदर रखा जाता है। सो, अब आपको price ceiling का मतलब पता चला, that is the fixing the maximum price, इससे ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते, but lower than the equilibrium price, उसे हम price ceiling कहते हैं। अब हम अपने सेकंड टॉपिक पे बढ़ते हैं गाइस, Price Floor. क्या पढ़ेंगे अब हम? Price Floor किसे कहते हैं, जिसे हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी कहते हैं। Refers to fixing the minimum price, क्या बोलेंगे इसे? Minimum price of the commodity at a level upper than the equilibrium price. अब ये जस्ट उल्टा होता है price ceiling का। देखो अभी हमने नीचे ही करा था फिक्स, अब हम करेंगे ऊपर, ठीक है। तो उसके लिए मैं एक नया कर्व बनाती हूँ। आप देखो काफ़ी इंटर रिलेटेड है और सारी चीज़ें आपके आसपास हो रही हैं, तो आपको समझ आना बहुत आ, आसान है। ये देखो डिमांड है, सप्लाई है, मैंने आपको बताया इसे क्या कहते हैं, इक्विलिब्रियम प्राइस, ठीक है, ई मान लो इसे, ठीक है, मार्केट इक्विलिब्रियम। ये हमारा प्राइस हो गया, ये हमारी क्वांटिटी हो गई जिसे हमने थाउजेंड यूनिट माना था, राइट, यहाँ तक क्लियर था। अब यहाँ पे मिनिमम प्राइस रखा है लेकिन level upper than the equilibrium price, यानी कि यहाँ पर हमने दस रुपये माना था, गवर्नमेंट ने बोला तेरह रुपये। ये किन आइटम्स के केस में गवर्नमेंट यहाँ पे आती है? देखो Price Floor जो होता है गाइज वो फिक्स किया जाता है कि जैसे आपके एग्रीकल्चर गुड्स हैं, ठीक है, कि भाई इससे कम दाम पर नहीं बेचा जाएगा, that is a minimum price. क्योंकि जैसे कई बार होता है कि गेहूँ वगैरह आपको पता है कि कितनी मेहनत से उगाया जाता है, पूरे साल भर की मेहनत होती है चीज़ों को बनाने में, मतलब उगाने में, जैसे गन्ना है, खेती में इतना इतना समय किसान देता है, लेकिन जब वो मार्केट में जाता है तो उसको उसके प्राइस नहीं मिलते, तो गवर्नमेंट को बीच में आना पड़ता है। जब बहुत सारे डीलर्स किसानों से बहुत सस्ते दामों पे चीज़ ले लेते हैं तो किसानों को लगता है उनकी मेहनत का फल उनको नहीं मिल रहा, जो कि बड़ी ही जायज़ सी चीज़ है कि वो इतनी मेहनत करके किसी चीज़ को उगाते हैं और क्योंकि वो उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है तो मार्केट में चीज़ें सस्ती कर दी जाती है, जबकि उनकी मेहनत की कमाई तो एटलीस्ट उन्हें मिले, राइट। सो ऐसे केस में गवर्नमेंट इंटरवेंशन करती है कि भाई इनको बड़ा सस्ता चीज़ मिल रही है तो अब हमें आना ज़रूरी है, ठीक है। तो गवर्नमेंट सपोर्ट में आती है किसानों के, तो एज अ सप्लायर के सपोर्ट में आके गवर्नमेंट फिक्स करती है minimum price which is above than the equilibrium price, ठीक है, कि इससे सस्ते दाम पर कोई नहीं खरीदेगा और कोई नहीं बेचेगा। तो ऐसे केस में जो प्राइस होता है वो अबव फिक्स किया जाता है इक्विलिब्रियम प्राइस के। तो ऐसे केस में डिमांड जो होती है वो कम हो जाती है, लेकिन सप्लाई जो होती है वो बढ़ जाती है। तो हमारे पास जो ये ए बी है, एक सरप्लस जिसे कहते हैं स्टॉक का मेंटेन हो जाता है, यानी कि सप्लायर जो है वो ज़्यादा बेचने को तैयार है बट डिमांड कम है। तो अब क्या होगा? सो, देखो सबसे पहले तो आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ कि Price Floor का मतलब क्या होता है। अब आपको मैं एक चीज़ बताऊं, जितने टाइम uh, किसान लोग धरने पर बैठे थे वो इसके लिए बैठे थे जिसे हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी कहते हैं। आपने सुना होगा जो किसान लोग बैठे थे गाइस, वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जिसे Price Floor कहा जाता है उसके लिए बैठे थे कि हमें हमारी चीज़ों के दाम नहीं मिल रहे, हमें हमारी चीज़ों के दाम मिलने चाहिए। अगर हम उगा कर इतने सस्ते में बेचेंगे तो हम खुद क्या कमाएंगे और खाएंगे, क्योंकि मार्केट में और जो अदर कमोडिटीज़ है वो महंगी है, लेकिन जो हम बेच रहे हैं वो इतने सस्ते में क्यों बिक रही है। तो वो किसान लोग एमएसपी चाहते थे अपने प्रोडक्ट्स की, ठीक है, अपने एग्रीकल्चर चीज़ों की। तो जब गवर्नमेंट एमएसपी देती है ऐसे केस में सप्लाई ज़्यादा हो जाती है और डिमांड कम हो जाती है। सो, ऐसे केस में अब हमारी जो क्वांटिटी डिमांडेड है वो लेट करो 500 यूनिट है, लेकिन सप्लाई 1500 यूनिट की है। तो अब ऐसे केस में गवर्नमेंट इंटरवेंशन करती है कि भैया चीज़ तो इतने दाम पर ही बिकेगी, इससे कम पर नहीं बिकेगी, ज़्यादा पे बिक जाए कोई दिक्कत नहीं है, कम पे नहीं बिकेगी। अच्छा, डिफरेंस आ रहा है स्टॉक का, सप्लायर को बोलेगी तेरे से कोई नहीं खरीद रहा, हम खरीदेंगे, हम खरीदेंगे, उसको हम क्या कहते हैं, बफर स्टॉक। क्या कहते हैं गाइस, बफर स्टॉक। और गवर्नमेंट इस सामान को खरीद के जब भी गवर्नमेंट को ज़रूरत होती है, गवर्नमेंट इस सामान को यूज़ करती है डिस्ट्रीब्यूशन में, अपने पास स्टॉक मेंटेन करती है, ताकि जब जब समय पर ज़रूरत हो, राशन के टाइम पर या किसी भी समय पर गवर्नमेंट के पास सामान अवेलेबल हो, तो गवर्नमेंट जो बाकी जो ये सरप्लस अमाउंट है उसको खरीद लेती है। ऐसे ही केस होते हैं गाइस वेजेस के सिस्टम में। जैसे कि मैं किसी नौकरी पर गई, बंदा मेरे को बोलता है दस हज़ार रुपये, and I am also ready कि भैया मैं दस हज़ार रुपये नौकरी करूँगी, बट गवर्नमेंट कहती है कि दस हज़ार रुपये आज के टाइम में कुछ नहीं है, पंद्रह हज़ार तो होने चाहिए। That is the minimum wage legislation, यानी कि गवर्नमेंट एक मिनिमम वेज डिसाइड करती है कि इससे कम तो नहीं मिलना चाहिए। जिसे आ, जैसे लेबर वगैरह के लिए ये चीज़ डिसाइड करी जाती है, क्योंकि लेबर को बड़े सस्ते दामों पर लोग रख लेते हैं और लेबर भी मजबूर होती है क्योंकि काम नहीं मिल रहा तो वो काम करने लग जाती है। तो गवर्नमेंट इंटरवेंशन करती है और उनका Price Floor डिसाइड करती है कि भैया इतनी वेज तो दो, काम करवा रहे हो ना उनको लूटो मत, इतनी वेज तो देनी ही देनी है, ठीक है। तो उस केस में भी गवर्नमेंट क्या डिसाइड करती है, Price Floor, जिसे हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहते हैं। सो आई होप गाइस आपको ये समझ आया होगा, और अगर फिर भी कोई आपकी क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, आईडी है Tabita Massey. लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करे बिना मत जाइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और बस चैनल को सब्सक्राइब करिए for new more videos. Thank you.